अगर पहाड़ों पे हो तो आपको पानी ज़्यादा ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह के हर जगह आपको मिल जाएंगे नेचुरल सोर्सेस। बुटवल जाना है तो उस साइड, तानसेन जाना है तो इस साइड, और पोखरा जाना है तो इस साइड। क्या नज़ारा है यार। कोशिश किया लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई थोड़ी दूर से आगे जाने की। ये देखो कितना भयानक ख़त्म हो चुका है ये, और ये न्यू है। कमर की बेल्ट बांध लीजिए कस के, क्योंकि अब जो चढ़नी है वो सिर्फ चढ़ाई चढ़नी है तेरह किलोमीटर, वो भी एकदम भयानक। गाड़ी को तीसरे गियर में शिफ्ट नहीं कर पा रहा और तेईस की स्पीड में चल रही है, लेकिन बाइक पूरी अपनी जान लगा रही है ऊपर चढ़ने में। तो नीचे जाना तो बड़ा आसान है, इजी वे है, लेकिन ऊपर चढ़ना मुश्किल। मैं अब इधर ही से झाड़ू लेके जाऊंगा क्योंकि इस तरफ कुदरती है और उगती है पालपा। हम हैं कैलाश नगर। हम लोग वापस से आ गए उसी पॉइंट पे जहाँ से गए थे नीचे। इस तरफ जाएगा पोखरा की तरफ, इस तरफ जाएगा तानसेन, और ये है रानी महल का रास्ता। ये होटल the रानी महल के बगल से रास्ता गया। अभी के लिए हम लोकेशन सेट करेंगे। बारह सोलह हो रहा है। जाने में जो टाइम लगा था, आने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है। तो पोखरा जाने के लिए आपको नीचे जाना पड़ेगा, वो बस पार्क के पास, वो सही बोले थे। बुटवल जाना है तो उस साइड, तानसेन जाना है तो इस साइड, और पोखरा जाना है तो इस साइड। थर्टी फाइव, हाँ थर्टी फाइव बुटवल है, पोखरा एक सौ उन्नीस और तानसेन पाँच किलोमीटर।
पैंतीस।
इधर से टाइम नहीं पता चलेगा। तो अब यहाँ से डायरेक्ट अपनी जर्नी होगी पोखरा के लिए। अगर पहाड़ों पे हो तो आपको पानी ज़्यादा ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह के हर जगह आपको मिल जाएंगे नेचुरल सोर्सेस, जहाँ से आपको पानी बहता हुआ मिलेगा और इनका इस्तेमाल करके आप पी सकते हैं ना, पी भी सकते हो। एकदम पहाड़ों से आ रहा है ना। ओह ठंडा है यार, ले भर लो। और क्या नज़ारा है यार।
तो अभी पहुँचे हैं रमदी खोला, ये रमदी खोला है ना, रमदी खोला। इस होटल में चलते हैं, देखते हैं कुछ मिलता है खाने वाला, क्योंकि दो बज रही है यार। अभी भी यहाँ से सत्तानवे किलोमीटर। आंटी खाना मिलेगा? आ, आ, दाल चावल हो कितना थाली में कितना? टू फिफ्टी। वो भर पेट ना? हाँ दो, thank you. तो दो सौ पचास रुपये एक लोग का, और भर पेट ही होता है यहाँ पे। ये है पूरा खाना टू फिफ्टी रुपीज़ में। ये पापड़, दाल, दो तरह की सब्जी, रोटी, चावल। चावल और सब्जी वगैरह आप बढ़ा सकते हो, सलाद भी है इसमें, और बाकी आप नहीं बढ़ा सकते। तो होटल है ठीक ठाक है। दोपहर का खाना खा के यहाँ से फिर हम लोग निकलेंगे आगे, क्योंकि अभी दो से तीन घंटा लगेगा पोखरा पहुँचने में।
हाँ दोस्त, यू पी कौन सी जगह?
यू पी से, बहराइच से।
बहराइच से।
हम्म तो खाना ठीक था, एवरेज था, ज़्यादा अच्छा नहीं था ना ज़्यादा ख़राब था। अब कुछ नहीं मिल रहा है तो खुद से काम चलाना पड़ेगा। अभी भी यहाँ से नाइन्टी टू के करीब है पोखरा। खाना खा लिया, ढाई सौ रुपये का एक लोग का खाना, पचास रुपये का एक पीस अंडा, नहीं पचास रुपये का दो पीस अंडा और खाना और एक पानी की बोतल। टोटल छः सौ तीस रुपये खर्च हुए एक टाइम के खाने में। अब जो खाना होगा वो पोखरा पहुंच के ही होगा, और वो बाइक वगैरह सब कुछ रेडी कर लिया है, बस आगे निकलना ही निकलना है। नीचे नदी बह रही है ज़बरदस्त, इस तरफ से रास्ता है, जाके देख सकते हो, लेकिन क्या ही करना है नीचे जाके। बाकी ये ब्रिज है, रमदी खोला नाम है इस जगह का, जहाँ रुका हूँ। पूरा जंगल से रास्ता होके आया है और इस तरफ जंगल के अंदर ही जाएगा, कम से कम बानवे किलोमीटर। तो ये है रामदी शहर, और यहाँ हम नदी का किनारा फिर से पार करेंगे और पहुँच जाएंगे उस साइड जिस साइड से हमने शुरू किया था। यहाँ भी एक ब्रिज देखा था मैंने दूर से, वो सामने रहा, सीमा समाप्त। कोई छोटा सा एरिया रहा होगा। तो ये है ब्रिज, ओ हो, यहाँ फोटो खिंचाया जाए यार। हाँ, ये नदी मेरे ख्याल से वही है जहाँ हम लोग गए थे अभी रानी महल, क्योंकि सारा पानी उसी तरह का है, तो बड़ी भी उतनी ही है लगभग। ये काफ़ी अच्छा पुल दिखा तो हमने सोचा कि रुक के फ़ोटो वगैरह ले लें, वीडियो ले लें। अभी यहाँ से और आगे चलना है। पीछे ढाबे पे हम लोग रुके थे खाना खाने के लिए, अब हम लोग चल रहे हैं फिर से आगे की तरफ।
बहराइच है।
जैसे उत्तराखंड है तो ये जो चेक पोस्ट है यहाँ पर आपको एंट्री वगैरह करानी पड़ेगी, भंसार चेक होगा, क्योंकि जो ब्रिज पे अभी हम लोग रुके थे उसके बाद से ये पोखरा स्टार्ट हो जाता है। ये स्टेट स्टार्ट हो गया, स्टेट नंबर टू है ये, स्टेट नंबर वन में अभी हम लोग चल रहे थे। तो अब यहाँ से बोले हैं यहाँ आपको भंसार दिखाना है डॉक्यूमेंट, वो गाड़ी की सारी एंट्री करेंगे, कितने लोग हो, नंबर ऑफ पीपल काउंट करके लिखेंगे और फिर आपको आगे जाने देंगे। ये सारी चीज़ें बहुत बेहतर हैं, आपको हर चेक पोस्ट पर रुकना चाहिए, अपना डॉक्यूमेंट चेक कराना चाहिए, क्योंकि उनको पता होना चाहिए कि एज ए इंडियंस हम हर चीज़ का पालन करते हैं और हमें आ, क्या कहते हैं उसे, डिस्टर्बेंस पैदा नहीं करना। डॉक्यूमेंट चेक कराने हैं और आगे बढ़ जाना। भाई घर से निकले हैं तो जाहिर सी बात है कि हम सारा डॉक्यूमेंट लेके ही चले होंगे, बगैर डॉक्यूमेंट लिए हम कहाँ आ जाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ से कंटिन्यू करते हैं पोखरा के लिए और आगे कुछ होता है तो आपको दिखाता हूँ। रास्ते में मिली है एक जगह रुकने के लिए और यहाँ पर हैंगिंग ब्रिज बना हुआ है। रास्ता कहाँ से? रास्ता ये वाला। ओ भाई बहुत लंबा है यार। ये जान सकते हो कि कितना खतरनाक नज़ारा है उसका जाते हुए भी। चलो ना भैया, खतरनाक है का सच में? हम नहीं बे यार। ओ भाई बहुत ही ज़्यादा दूरी तक है। इसका दूसरा पॉइंट ये है है ना। तो ये भालुंग, हाँ ये भालुंग जगह है और यहाँ पर ये ब्रिज है भाई, बहुत दूर तक है यार। ऐसे आपको रास्ते में कई सारे ब्रिज मिलेंगे। मैंने बाइक पार्क कर दी है ऊपर, हेलमेट वगैरह रख दिया है। कहाँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। <laughs> काफी भाई हमरे बस की बात नहीं है यार, बहुत ज़्यादा दूर है यार।
हैं? नीचे ना देख यार। तो आ सकते हो आप भी जा सकते हो, मुझे तो खैर डर लग रहा है इसलिए मैं नहीं जा रहा। अबे अकेले ना डर लगता है मुझे, ऊंचाई से डर लगता है यार, ऊंचाई से डर लगता है। और पीछे उस पार जाने के लिए कम से कम चार पांच आदमी साथ में हो तो फिर चला भी जाऊं। तो ब्रिज के उस पार एक मंदिर पड़ती है, आपको जूम करके दिखाता हूँ। कहाँ गई? हाँ, ये जो मंदिर आपको दिख रही है, ये इस मंदिर पे जाने के लिए ही ये ब्रिज बना है। दिल मजबूत है तो आगे जा सकते हो, क्योंकि जब हवा चलेगी ना तो ये बहुत तेज़ हिलेगा। कुछ ले, लेडीज़ भी हैं, कुछ उस तरफ से आ रही हैं। मंदिर मंदिर गई थी मेरे ख्याल से। अरे यार उनके लिए रोज का है ये, हमारे तुम्हारे लिए एक दिन का है। कोशिश किया लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई थोड़ी दूर से आगे जाने की। बाकी आप चाहो तो जा सकते हो यार। अब यहाँ से फिर से कंटिन्यू होगा आगे का सफ़र। ये है क्रेटा यू पी सत्तर, बाकी ये है F Z U P forty. ज़रूर चेक कराते रहना चाहिए। अगली ब्रेक तो ठीक है, लेकिन पिछले का ब्रेक पैड एकदम घिस चुका है, तो यहाँ चेंज करवा लेंगे तो आराम हो जाएगा। दुमरे मोटरसाइकिल वर्कशॉप ठीक ही है, फोर हंड्रेड का दिया, ठीक है, बेस्ट है। अभी मैं इसके बारे में एक बात आपको बताऊंगा। ये देखो कितना भयानक ख़त्म हो चुका है ये, और ये न्यू है। ब्रेक पैड लग गया है भाई, बस टेस्ट ले लूँ थोड़ा सा चला के, क्योंकि अब सब कुछ सही रहे तब तो ठीक है, क्योंकि एजेंसी के अलावा मैं गाड़ी अपनी कहीं खुलवाता नहीं हूँ। ब्रेक पैड लग गया है, चैन सही रहे, और थोड़ा सा राउंड मार के देख लेता हूँ, क्योंकि फिर पहाड़ों में गड़बड़ हुई तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। मैं आपको बताऊँ, ये मैंने यमाहा एजेंसी पे लगाया था, वन थाउजेंड आई सी का था। वन थाउजेंड आई सी मतलब सोलह सौ रुपये एन सी। और यहाँ मुझे कितने में मिला, गेस करो आप, चार सौ रुपये में, चार सौ भी एन सी, नेपाली करेंसी। तो यार एक हिसाब से ये ए, मुझे चार मिल जाएंगे उतने में जितने का मैंने लिया है। बस मैं थोड़ी सी राइड लेके देख लेता हूँ, उसके बाद ये फिट हो जाएगी चलने के लिए। ही बताओ यार, अगर मैं बाइक से चल रहा हूँ तो क्या स्ट्रेट चलते रहना चाहिए? नहीं, बाइक आगे पार्क कर दी है और ये नज़ारा देखने के लिए रुक गया। एक बार फिर से पहुँच गया अपनी पुरानी जगह पे। ये है पायला हॉस्टल, जहाँ मैं पहले रुका था एक बार। और इस तरफ से सीधा ये रास्ता चला जाता है लेक की तरफ। अभी चलूँगा या मॉर्निंग में चल के आपको व्यू दिखाऊंगा। अरे बस कर भाई, बस कर, बस कर, बस कर, गो गोपीनाथ खत्म।